Hello friends, welcome back to Zoya Maths Academy. दोस्तों सबसे पहले thank you very much for supporting the channel, और जिन्होंने सब्सक्राइब किया उनका बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों आज का ये हमारा मैथ्स का प्रैक्टिकल का लास्ट वीडियो है। ऑलरेडी हमने पांच वीडियोस के बना चुके हैं। दोस्तों अगर वो भी वीडियो अगर आपने नहीं देखे तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक दे दूंगा, ओके, और वो वीडियो भी आप अच्छे से जाके इसको देख सकते हैं। और इसके आगे हम क्या करेंगे तो मुझे कमेंट्स करके बताना दोस्तों। इसके आगे भी हम शुरू करने वाले वन मार्क्स के जो मोस्ट लाइकली क्वेश्चन होते हैं, टू मार्क्स के, थ्री मार्क्स के और हॉट्स क्वेश्चन भी हम इसके लेने वाले हैं आपको, ओके। तो पूरी अच्छे से मैथ्स की तैयारी कराएंगे इस चैनल के ऊपर आप, तो इस चैनल के साथ बने रहो। पहली बार इस चैनल पर आए तो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो चलिए आज का वीडियो नंबर जो सिक्स है maths practical का, ये भी हम देख लेते हैं। ये कंप्लीट वीडियो है as per the reduce syllabus. जो रिड्यूस सिलेबस हो चुका है वो प्रैक्टिकल और होम असाइनमेंट हमने नहीं करे, ओके। तो चलिए शुरू करते हैं। ऑलरेडी हमने होम असाइनमेंट कर चुके हैं ये, तो होम असाइनमेंट भी आप अच्छे से देख लो यहाँ पर, ओके। इसका स्क्रीनशॉट लेके अपने Practical BOOK में कंप्लीट कर लो। ये अपना फर्स्ट होम असाइनमेंट था Linear Equation Two Variable का, ओके। फिर इसके बाद में ये Quadratic Equation का भी होम असाइनमेंट हमने पिछले वीडियो में पूरा कर चुके हैं अच्छे से, आप इसको देख लो अच्छे से, ओके, और इसका स्क्रीनशॉट भी ले लो। चलिए आगे बढ़ते हैं। अर्थमेटिक प्रोग्रेशन पूरा चैप्टर है, कुछ भी रिड्यूस नहीं हुआ। तो देखो मैंने डेट भी डाला हूँ, तो वही हिसाब से आप डेट भी डाल दो और अच्छे से इसका स्क्रीनशॉट लेके इसको अपने Practical BOOK में आ, लिख लो अच्छे से, ओके। फाइनेंशियल प्लानिंग है, जैसा आपको पता है फाइनेंशियल प्लानिंग रिड्यूस हो चुका है आपके सिलेबस में से, इस साल आपको नहीं पढ़ना है तो ये हम प्रैक्टिकल नहीं करेंगे, ओके। फिर इसके बाद आता है प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी पूरा है तो हमने पूरा लिए हुए यहाँ पर अच्छे से, ओके। और ये पेज नंबर टेन के ऊपर है तो डेट भी डाले हमने, पूरा अच्छे से सॉल्व भी करे, इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप और Practical BOOK में अच्छे से इसको कंप्लीट कर लो। इसी तरह से एम वन का जो लास्ट चैप्टर है स्टैटिस्टिक्स, ये भी रिड्यूस हो चुका है तो ये भी हमको नहीं करना है, ओके। तो इस यहाँ पर भी हमने होम असाइनमेंट में कुछ भी नहीं करे हुए, ओके। इस तरह से पार्ट टू पे आते हैं और पार्ट टू पे भी अगर आप देखेंगे अच्छे से तो ये होम असाइनमेंट Similarity का है और यहाँ पर जो एंगल बाइसेक्टर जो प्रॉपर्टी है वो रिड्यूस हो चुका है, तो ये हमने एक्टिविटी नंबर वन नहीं करे, टू थ्री और फोर हमने करे अच्छे से। तो इसका स्क्रीनशॉट लेके अच्छे से अपने Practical BOOK में कंप्लीट कर लो वैकेशन के अंदर ही, ओके। Pythagoras Theorem में भी जैसे आपको मालूम है रिड्यूस सिलेबस के हिसाब से two point two practice set reduce है, तो इसीलिए अपोलोनियस थ्योरम यहाँ पर two point two practice set में था वो, तो ये हम प्रैक्टिकल ये होम असाइनमेंट हम नहीं नहीं करे। प्रैक्टिकल नंबर फाइव सेवन और एट हमने ऑलरेडी कर चुके हैं। इसको अच्छे से देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो और Practical BOOK में कंप्लीट कर लो। कुछ भी नहीं समझ में आया तो मुझे कमेंट करके बताना, ओके। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सर्कल, सर्कल का भी लास्ट प्रैक्टिस सेट रिड्यूस है और इसी तरह से ये सर्कल के भी जो इंस्क्राइब एंगल थ्योरम थे इसी तरह से, ओके। तो ये पूरे होम असाइनमेंट है, इसको अच्छे से देख लो आप, स्क्रीनशॉट लेके इसको Practical BOOK में भी कंप्लीट कर लो। कंस्ट्रक्शंस के भी देखेंगे आप इस तरह से, तो हमने सॉल्व कर चुके हैं ये, और कुछ भी नहीं समझ में आया, कुछ भी एक्सप्लेनेशन नहीं समझा, मुझे कमेंट करके बताना। वीडियो भी कैसा लग रहा है तो वीडियो को भी अच्छे से लाइक भी कर लेना, ओके। स्क्रीनशॉट ले लो इसका। चलिए आगे बढ़ते हैं।
कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, इसी तरह कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का भी जो लास्ट प्रैक्टिस सेट है वो रिड्यूस है। हालांकि हमने यहाँ पर होम असाइनमेंट में पूरा कर लिया, आप अच्छे से इसका स्क्रीनशॉट ले लो और इसको अपने Practical BOOK में कंप्लीट कर लो। ट्रिग्नोमेट्री, जैसे कि आपको मालूम है ट्रिग्नोमेट्री भी six point two practice set reduce है, बाकी सिक्स पॉइंट वन के जितने भी होम असाइनमेंट है हमने इसको अच्छे से कर लिए। ओके, इसको भी अच्छे से देख लो, समझ लो, कुछ भी नहीं समझ में आया बच्चों मुझे आसानी से आप पूछ सकते हैं कमेंट करके। ओके, आगे बढ़ते हैं। मेंसुरेशन, ये चैप्टर रिड्यूस है, तो मेंसुरेशन का देखा हमने होम असाइनमेंट कुछ भी नहीं करे तो ये रिड्यूस है तो इसको हम नहीं करेंगे। ओके, फिर यहाँ पर ये मार्कशीट है होम असाइनमेंट की, ये आपके टीचर्स करेंगे, यहाँ पर आपको मार्क्स देंगे। ओके, प्रैक्टिकल टू में जा रहे हैं हम सेक्शन में, सेक्शन टू में प्रैक्टिकल वन में, तो यहाँ पर प्रैक्टिकल वन में यहाँ पर कुछ भी नहीं था, इलस्ट्रेशन दिया हुआ था, तो यहाँ पर स्टूडेंट एक्टिविटी हमने ऑलरेडी कर चुके हैं। ओके, शायद आपने पिछले वीडियो में देख चुके होंगे, तो अच्छे से इसको भी देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो और अच्छे से इसको Practical BOOK में कंप्लीट कर लो। फिर आगे बढ़ते हैं पेज नंबर ट्वेंटी टू पे भी इस तरह से अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो इसको भी हमने कंप्लीट कर चुके हैं अच्छे से। ओके, तो थोड़ा सा बेयर करेंगे आप, थोड़ा सा शेडो आ रहा है, अच्छे से इसको स्क्रीनशॉट ले लो और अच्छे से इसको कंप्लीट कर लो। प्रैक्टिकल टू में अगर हम, हम आएंगे तो यहाँ पर भी हमने अच्छे से इसको सॉल्व कर चुके हैं। ओके, ट्वेंटी थ्री पेज नंबर पे प्रैक्टिकल टू भी अच्छे से देख लो आप, इसका स्क्रीनशॉट लेके इसको भी कंप्लीट कर सकते हैं आप इजीली। फिर पेज नंबर ट्वेंटी फोर पे ये भी एक्टिविटी है, बहुत सारे कोऑर्डिनेट पॉइंट्स के हमने निकाले, यहाँ पर वैल्यूज़ निकाले स्टूडेंट एक्टिविटी में। ओके, तो ये भी आप अच्छे से देख लो, इसको भी अच्छे से स्क्रीनशॉट लेके सॉल्व कर सकते हैं आप इजीली। प्रैक्टिकल थ्री में भी यहाँ पर एक चार्ट चार्ट है यहाँ पर। ओके, थोड़ी सी एक्टिविटी है, एक्टिविटी बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, तो ये पेज नंबर ट्वेंटी फाइव का भी आप अच्छे से देख सकते हैं और इसको भी कंप्लीट कर सकते हैं। फिर इसी तरह से प्रैक्टिकल फोर में यहाँ पर कुछ भी नहीं है, तो इस तरह से हम पेज नंबर ट्वेंटी सेवन पे जाएंगे और ये भी एक्टिविटी आप अच्छे से देख के कर लो। Alpha plus beta roots of the equation का है यहाँ पर, ये इसको भी कंप्लीट कर सकते हैं। फिर प्रैक्टिकल फाइव में यहाँ पर भी एक वैल्यू है, यहाँ पर आप देख रहे हैं यहाँ पर दोस्तों, तो ये भी आप अच्छे से इसको लिख लो अच्छे से पेज नंबर ट्वेंटी एट पे, और फिर ट्वेंटी नाइन के ऊपर इसका भी स्क्रीनशॉट लेके आप इसको भी अच्छे से समझ के सॉल्व कर सकते हैं। ओके, ट्वेंटी नाइन हो गया। फिर पेज नंबर थर्टी पे फाइनेंशियल प्लानिंग है, प्रैक्टिकल नंबर सिक्स और सेवन, तो ये रिड्यूस हो गया तो ये हम नहीं करेंगे। ओके, फिर इस तरह से प्रैक्टिकल नंबर सेवन ये प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चंस थे, तो यहाँ पर कुछ एक्टिविटी दी है अपने को प्रिपेयर करना है, और यहाँ पर हमने कुछ रैंडमली वैल्यू लिए हुए और यहाँ पर इसको सॉल्व करे हुए। ओके, तो अच्छे से इसको भी आप देख लीजिए, स्क्रीनशॉट लेके अपने Practical BOOK में आज के आज ही इसको कंप्लीट कर लीजिए। ओके, तो इसी तरह से फिर ये स्टैटिस्टिक्स के है, ओके, क्वेश्चंस पाई डायग्राम वगैरह है, तो ये रिड्यूस हो चुका है तो ये हम नहीं करेंगे। प्रैक्टिकल नाइन भी स्टैटिस्टिक्स का ही है तो ये भी हम नहीं करेंगे। ओके, और इस तरह से ये अपना एम वन कंप्लीट हो जाता है। फिर हम एम टू पे आते हैं, यहाँ पर देख रहे हैं यहाँ पर Similarity के कुछ दिए हुए, यहाँ पर ट्रायंगल्स के हिसाब से आ, कुछ प्रोसीजर दिए हुए, एक्टिविटी दिए हुए, अपने को प्रैक्टिस करना है, और यहाँ पर कुछ वैल्यूज़ हमने पुट करे तो आप इसको भी स्क्रीनशॉट लेके अच्छे से इसको देख के कर सकते हो कंप्लीट। पेज नंबर 44 पे भी यहाँ पर देख सकते हैं अच्छे से। ओके, वैल्यू लेके अच्छे से इसको कंप्लीट कर लीजिए फटाफट। फिर 45 पेज नंबर पे कुछ भी नहीं है यहाँ पर। ओके, 46 पे बहुत सारी वैल्यूज़ हैं यहाँ पर, हमको कंप्लीट करना है, तो ये भी अच्छे से आप स्क्रीनशॉट लेके इसको भी अच्छे से आप कंप्लीट कर सकते हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। फिर प्रैक्टिकल नंबर 3 में यहाँ पर कुछ नहीं है। फिर प्रैक्टिकल नंबर 3 में पेज नंबर 48 पे यहाँ पर कुछ वैल्यूज़ लिए थे हमने और यहाँ पर इस तरह से इसको सॉल्व भी कर रहे थे। ओके, बहुत सारे फिल इन द ब्लैंक्स है, तो आप भी इसको अच्छे से कंप्लीट कर लो। थियरम में ये राइट एंगल ट्रायंगल का Similarity में। ओके, इसको हमने वेरीफाई करें प्रैक्टिकल के ज़रिए से, तो आप इसको अच्छे से देख के स्क्रीनशॉट लेके कंप्लीट कर सकते हैं। ओके, प्रैक्टिकल नंबर 4 में यहाँ पर भी देखो, यहाँ पर एक्टिविटी शुरू हो रही है कंस्ट्रक्शंस की, तो आप इसको देख लो अच्छे से, सर्कल के ही है, तो इसको भी हम इजीली कर सकते हैं। और यहाँ पर भी कंस्ट्रक्शंस के कुछ क्वेश्चन है, यहाँ पर हमने एक्टिविटी करे और कुछ वैल्यूज़ भी लिखी यहाँ पर, तो ये भी आप अच्छे से देख लो, इसको भी कंप्लीट कर सकते हैं। इसी तरह से फिर प्रैक्टिकल नंबर 5 यहाँ से शुरू हो रहा है, तो इसको भी हमने पिछले वीडियो में अच्छे से बताए थे आपको कैसे इसको ड्रॉ करना है दोस्तों, आप कंफ्यूज नहीं होना, इसको भी अच्छे से ड्रॉ करके अपने प्रैक्टिकल में लिख सकते हैं। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रैक्टिकल नंबर 6 में यहाँ पर भी कुछ वैल्यूज़ है, हमने यहाँ पर भी कंस्ट्रक्शन क्लियर करे हुए अच्छे से, देख लीजिए इसको भी अच्छे से। ओके, कॉन्सेप्ट ऑफ सर्कल है, आर्क ऑफ सर्कल और इसका इंटरसेप्टेड आर्क कैसे ड्रॉ करना है, तो यहाँ पर ये एक्टिविटीज़ को कंप्लीट करेंगे। और पेज नंबर 53 पे पूरा ये करना है आपको, अच्छे से सॉल्व करना है और वैल्यूज़ इसकी रख देना है। Okay, name of the angle लिखना है और इंटरसेप्टेड आर्क का नाम क्या है ये भी हमने लिखे हुए, तो ये भी इसको भी आप स्क्रीनशॉट लेके इसको अच्छे से कर लेंगे। ओके, यहाँ पर भी पेज नंबर 54 पे भी आ, 2, 6 और 7 वाली भी एक्टिविटी थी, तो ये भी हमने अच्छे से कर ली है। स्क्रीनशॉट लेके इसको भी अच्छे से सॉल्व कर लीजिए। ओके, फिर प्रैक्टिकल नंबर 7 में यहाँ पर कुछ भी नहीं है। फिर पेज नंबर 56 पे यहाँ पर ये वैल्यूज़ थी जो हमने पिछले प्रैक्टिकल में आपने देखे होंगे अच्छे से। ओके, तो इसको भी आप देख लीजिए। यहाँ पर केस स्टडीज था, तो हमने केस 1, केस 2, केस 3 में वैल्यू पुट करके इसको सॉल्व कर लिए अच्छे से। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रैक्टिकल नंबर 8 हो गया। फिर यहाँ पर पेज नंबर 58 पे अच्छे से इसको भी देख लीजिए। ओके, ऑब्जर्वेशन टेबल है यहाँ पर ये, ठीक है, और इसको भी हम अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं। और इसी तरह से प्रैक्टिकल नंबर 9 में यहाँ पर भी पेज नंबर 59 पे इसको भी अच्छे से देखिए, स्क्रीनशॉट लेके इसको भी सॉल्व कर लीजिए। फिर बाद में प्रैक्टिकल नंबर 10, ये मेंसुरेशन यहाँ से शुरू हो रहा है, तो मेंसुरेशन तो रिड्यूस हो गया पूरा चैप्टर, तो इस साल के लिए हम ये नहीं करेंगे। फिर यहाँ पर ये मार्कशीट है, फिर यहाँ पर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, तो ये भी आप अच्छे से इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। ओके, तो ये इस तरह से ये अपनी Practical BOOK थी दोस्तों, ये अपने पूरी ऑलरेडी अच्छे से पूरी कर चुके हैं as per the reduce syllabus. तो ये अपने Practical BOOK में अच्छे से कंप्लीट कर लो। ओके, और कमेंट करके बताना ये वीडियो कैसा लगा, कुछ भी नहीं समझ में आया मुझे कमेंट करके पूछिए। ओके, सो।
फिर से मैं बोलूँगा thank you very much for subscribing the channel और सपोर्टिंग द चैनल. पहली बार इस चैनल पे आया तो सब्सक्राइब कर लेना और इसी तरह से हम आगे भी एक मार्क्स, दो मार्क्स और हॉट्स क्वेश्चन के जल्द से जल्द वीडियो आपके अपलोड करेंगे on a daily basis. Okay, तो zoya maths academy के साथ में बने रहो, पूरी अच्छे से तैयारी कराएंगे और हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड ईजिली आप मैथ्स में ले सकते हैं। Okay, so thank you very much, thanks for watching Zoya Maths Academy. अपना ख्याल रखिए।